हमने इससे पहले मॉड्यूल्स में चार अप्रोचेस का जिक्र किया Literature Review की। उनमें से एक पॉपुलर अप्रोच जो है वो Narrative Literature Review है। इस अमूमन जब हम Literature Review का जिक्र करते हैं तो लोगों के जहन में जो Literature Review का कॉन्सेप्ट आता है वो असल में Narrative Literature Review है। और हमने पहले जिक्र किया कि बेसिकली ये क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर है रिसर्चेस का जो आपके मौजू पे हुई हुई हैं, और आप उनको क्रोनोलॉजिकली ईयर के हिसाब से देखते हैं कि हर रिसर्चेस कब हुई, उसमें क्या फाइंडिंग्स आई थी, और आप उसकी एक समरी प्रेजेंट करते हैं। एडिशनल चीज़ इसमें क्रिटिक है एक जो आप ऐड करते हैं। अच्छा, इसको अगर हम तीन स्टेप्स में देखें तो बेसिकली पहले क्या है कि आप रेलेवेंट लिटरेचर गैदर करेंगे, जो ऑब्वियस सी बात है, कोई भी Literature Review करें तो ये उसका पहला स्टेप है कि आप रेलेवेंट लिटरेचर को इकट्ठा करते हैं, उस पर एक क्रिटिक डेवलप करते हैं, और मैं इस लफ्ज़ की वजाहत करता हूँ अभी कि क्रिटिक से क्या मुराद है, और फिर आप उसको समराइज़ कर देते हैं। इसमें पहली चीज़ सिलेक्शन ऑफ रिसर्च पेपर्स है, और वो सिर्फ Narrative Literature Review में नहीं है, हर तरह के Literature Review में पहला स्टेप सिलेक्शन ऑफ मटेरियल है जिसको आपने रिव्यू करना है। उसके ऊपर वो तमाम क्राइटेरियंस अप्लाई होते हैं जो इससे पहले हमने क्रेडिबल सोर्सेज ऑफ लिटरेचर के बारे में पढ़े। आप अपने रिसर्च प्रॉब्लम को जहन में रखते हुए उससे मिलते जुलते मौज़ूआत पे लिटरेचर इकट्ठा करें। दूसरे स्टेप में आप उनको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में तरतीब से देखते हैं कि किस ज़माने में कौन सी रिसर्च किन क्वेश्चंस के गिर्द हुई और उसकी फाइंडिंग्स क्या थी। नैरेटिव से मुराद क्या है कि आप उसके बारे में कोई राय का इजहार नहीं करते, आप उसके उसके ऑथेंटिक होने पे तो इंश्योर करते हैं, लेकिन जो लिखा हुआ है उसको क्वेश्चन नहीं करते, एक नरेशन डेवलप करते हैं उसकी। और जब ये क्रोनोलॉजिकली आप नरेशन डेवलप कर लेते हैं तो फिर अगला स्टेप आता है क्रिटिक का। जब भी मैं मुख्तलिफ़ रिसर्चेस की फाइंडिंग पढ़ता हूँ तो अमूमन उसमें से बहुत सारी फाइंडिंग्स ऐसी हैं जो आपके सपोजिशंस को सपोर्ट कर रही होती हैं। आपने अपनी रिसर्च के रिसर्च क्वेश्चंस बनाए, हाइपोथेसिस लिखे होंगे या रिसर्च क्वेश्चन, उन बहुत सारी पुरानी रिसर्चेस की फाइंडिंग्स उन हाइपोथेसिस को सपोर्ट करती हैं, जैसा आपने सोचा उसी तरह के रिज़ल्ट उनके आए होते हैं। और एट टाइम्स आपके कुछ स्टडीज़ आपके हाइपोथेसिस में दी गई बातों को सपोर्ट कर रही होती हैं और कुछ उनको कॉन्ट्राडिक्ट कर रही होती हैं। ऐसी सूरत हाल में कंक्लूजन ड्रॉ करना मुश्किल हो जाता है।
आपको शायद ही कभी लिटरेचर में ऐसा कुछ लिटरेचर मिले जो आपकी गिवन सपोजिशन को सारे का सारा लिटरेचर सपोर्ट करता हो। ये कुदरती सी बात है कि उसमें से कुछ सपोर्ट करेंगे, कुछ उसके कॉन्ट्राडिक्ट करेंगे, उसके साथ उसके अपोजिट बात कर रहे होंगे फाइंडिंग्स में। तो आप उस सूरत हाल में उनका एक क्रिटिक तैयार करते हैं। आप स्टडीज़ की वैल्यू को डिटरमिन करके, उनकी क्रेडिबिलिटी को डिटरमिन करके, उनके अपने अंदर दी गई इंफॉर्मेशन को एग्जामिन करके फैसला करते हैं कि कौन सी फाइंडिंग्स जो हैं वो आपके नज़दीक एक्सेप्टेबल हैं और क्यों हैं, और फिर आप उनके गिर्द एक अपना नैरेटिव या एक समरी बिल्ड करते हैं। जो नोवाइस रिसर्चर्स हैं, जो इस फील्ड में नए नए काम करना शुरू करते हैं, उनमें ये टेंडेंसी अमूमन देखी गई कि जब वो ये सिंथेसिस करने के प्रोसेस से गुज़र रहे होते हैं तो वो उन रिसर्चेस को जो उनके हाइपोथेसिस से कॉन्ट्राडिक्ट करती हैं उनको अवॉइड करते हैं, उनको इस्तेमाल नहीं करते या यूँ ज़ाहिर करते हैं जैसे उन्होंने उनको पढ़ा ही नहीं, वो नज़र से ही नहीं गुजरी, और उनको एक साइड पे कर देते हैं, जिससे एक एलिमेंट ऑफ बायस डेवलप होता है। और सिर्फ वो चीज़ें आप ले लें जो आपके सपोजिशंस को सपोर्ट करती हो हाइपोथेसिस को, और जो नहीं करती उनको निकाल देते हैं। ये लर्निंग का पॉइंट इसमें ये है कि जो स्टडीज़ की फाइंडिंग्स ऐसी हैं जो आपके साथ अपेरेंटली मैच नहीं करती, आप उनको क्रिटिक करने का मैकेनिज़्म डेवलप कीजिए। अगर वाकई उनमें कोई फ्लॉज हैं, कोई डेफिशिएंसीज़ हैं, कोई कॉन्ट्राडिक्शन आने की बेसिस हैं जो डिफेंडेबल नहीं है, तो आप उनको हाईलाइट करिए। उनको अवॉइड करने से, छुपा लेने से वो ख़त्म नहीं होती, वो एग्जिस्ट करती हैं। आप नहीं लिखेंगे तो आपका रीडर कहीं और से पढ़ लेगा। तो आप यहाँ क्रिटिक से मुराद ये है कि आप हर तरह की फाइंडिंग जो सपोर्टिव है, जो नहीं है, उन दोनों को सिंथेसिस करते वक्त उनकी नई इंटरप्रिटेशंस बयान करते हैं। यानी फाइंडिंग्स पुरानी ही हैं, इंटरप्रिटेशंस आप बनाते हैं जो बिल्ड होती हैं उनकी क्रेडिबिलिटी के अराउंड, उनके ड्रॉ करने के मैकेनिज़म्स के अराउंड, और वहाँ से आप फिर एक लॉजिक अपना बनाते हैं कि जो कॉन्ट्राडिक्ट करती हैं वो क्यों ऐसे हैं और जो आपके सपोर्ट में आ रही हैं वो कितनी क्रेडिबल हैं, और यहाँ से फिर आप उसकी एक समरी तैयार करते हैं। क्रिटिक करने से यहाँ ये मुराद है। एलिमेंट ऑफ बायसनेस लोग यूजुअली एसोसिएट करते हैं, क्योंकि मैंने जैसे पहले कहा कि नोवाइस रिसर्चर्स हैं तो उनके अंदर एक खुद टेंडेंसी होती है कि जो मेरा हाइपोथेसिस है उसको शायद सपोर्ट करने वाली रिसर्चेस मुझे लेनी है, बाकियों से मुझे किनारा करना होता है। ऐसा नहीं है। जब भी आप ऐसा करेंगे, यानी उन स्टडीज़ को अवॉइड करेंगे जो आपसे आपके हाइपोथेसिस से अपेरेंटली कॉन्ट्राडिक्टरी हैं, इसका मतलब है आप में बायस आ गई, और एलिमेंट ऑफ बायस जो है वो किसी भी रिसर्च के अंदर एक्सेप्टेबल नहीं है।
उसको रिजॉल्व करना जो है ये सीखने की चीज़ है। तो आप जब भी Narrative Literature Review कर रहे हों, इसके प्रोसेस में और कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है अलावा इसके सेकंड कंपोनेंट के, जहाँ पे आपने क्रिटिक डेवलप करना होगा, उस क्रिटिक की ग्राउंड्स को इस्टेब्लिश करना होगा, उसके अंदर लॉजिक डालना होगा ताकि लोग आपके बात को ऑथेंटिक समझते हुए उसकी रीज़न को समझ कर उसको एक्सेप्ट कर लें। तो इस तरीके से इन ग्राउंड्स पे जो Literature Review किया जाता है, जिसका आउटकम समरी है लेकिन वो एक वेल क्रिटिक्ड समरी है इंफॉर्मेशन की, तो अगर आप ये प्रोसेस अपना लेंगे तो आपका जो Literature Review है वो अपने अंदर अंडरस्टैंडेबल भी हो जाएगा और क्रेडिबल होगा, डिफेंडेबल होगा।